दोस्तों नमस्कार, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Sahara India को मिला आदेश, साठ दिनों के अंदर वापस करेगा निवेशकों का पैसा। Sahara India परिवार जिस गरीबों का पैसा फंसा हुआ है, जहां मैच्योरिटी पूरा होने के बाद भी लोगों का पैसा नहीं मिल रहा है, वहीं लगातार लोग सड़कों पर उतरकर विरोध प्रदर्शन करते नजर आ रहे हैं। जानकारी के मुताबिक बता दें कि Sahara India को पटना के कलेक्टर द्वारा साठ दिनों का समय दिया गया है। क्या यह पूरा पूरा मामला जानने के लिए हमारे वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल कर ले, ऐसे ही रिलेटिव खबरों के लिए। दोस्तों इस आर्टिकल में आई खबर के अनुसार आप देख सकते हैं कि अगर अगर आपका भी पैसा Sahara India में फंस गया है तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खबर आपको इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि सात Sahara India को पैसा देने के मामले में साठ दिनों का समय दिया गया है। अगर साठ दिनों के बाद लोगों का पैसा नहीं लौटाता है तो सहारा श्री सुब्रत राय को जेल जाने की जरूरत भी आ सकती है। बता दें कि पटना के कलेक्टर ने Sahara India परिवार को साठ दिनों का समय दिया है। वहीं पैसा देने के मामले में Sahara India वालों को निश्चित भी कर दिया गया है। जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि पटना कलेक्टर की ओर से कई बार सहारा समूह और निवेशकों के बीच बातचीत करने का रास्ता तैयार करने की कोशिश की गई है, लेकिन ऐसा नहीं हो सका, जिसके बाद कलेक्टर को भुगतान देने का आदेश दिया है। आपको बता दें कि Sahara India के मामले में इधर पटना हाई कोर्ट भी लगातार अपनी कार्रवाई कर रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वह पटना हाई कोर्ट ही था जो कुछ महीने पहले सहारा समूह के चेयरमैन सुब्रत राय को किसी भी स्थिति में पटना हाई कोर्ट पहुंचने का आदेश दिया था और जब सुब्रत राय पटना हाई कोर्ट नहीं पहुंचे तो उनके ऊपर गिरफ्तारी का वारंट भी जारी कर दिया गया था, जिसके बाद कुछ मामला अटक गया और अब पटना हाई कोर्ट में कुछ पटना हाई कोर्ट में कुछ निवेशकों के लिए जरूर होगा। जैसा कि यह सभी जानते हैं कि बिहार में एक और फिर से महागठबंधन की सरकार बन गई है। नीतीश कुमार एक बार फिर बिहार के सीएम बन गए हैं और लोगों की उम्मीद है कि जल्द बिहार के नए नवेले सीएम नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव Sahara India सुब्रत राय के खिलाफ कुछ न कुछ एक्शन जरूर लेंगे। वहीं भाजपा की संरक्षक देने का काम कर रही है, परंतु देश का विपक्ष Sahara India में मामले सभी तक कुछ नहीं कर रहा है। वहीं लोगों की उम्मीद नई सरकार तेजस्वी द्वारा और नीतीश कुमार पर टिकी हुई है।